हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे legislative relation between union and states के बीच में। तो इस topic को जानने से पहले एक पॉइंट क्लियर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि article 245 से लेकर 255 तक हमें legislative relation between union and states तो बता दिया, हाँ ठीक है बता दिया, बट the thing is कि इन्होंने हमें यह तो बताया नहीं है कि हम इस topic को पढ़ क्यों रहे हैं। नॉर्मल है यार, हमारे दिमाग में क्वेश्चन अराइज होता ही है कि हम इस topic को क्यों पढ़ रहे हैं, इसका क्या रेलिवेंस है हमारी लाइफ में। हम लॉ स्टूडेंट हैं, कल हम प्रैक्टिस में जाएँगे, कहीं पे भी जाएँगे, इसका क्या ज़रूरत है हमें इसको पढ़ने की, क्यों हमें ये कंसेप्ट क्लियर करना पड़ेगा सिर्फ एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं। हम इसको बहुत अच्छे से समझेंगे। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि ये topic हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि अगर पार्लियामेंट ने कोई लॉ बना दिया, देखो यार लेजिस्लेचर कौन होता है, एक तो पार्लियामेंट, ठीक है, एक स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली या काउंसिल। तो अगर ये दोनों अगर लॉ बना रहे हैं और इनका लॉ आपस में कहीं क्लैश हो रहा है तो उसके लिए कोई प्रावधान है या नहीं है? तो हाँ, उसके लिए प्रावधान है। हम देखेंगे कि किसका लॉ कब प्रिवेल करेगा, वो topic इस topic के अंदर कवर है, ठीक है। article 245 से लेकर 255 आर्टिकल तक यही बताया गया हमें। तो शुरू करते हैं article 245 से, जिसमें हमें बताया गया है कि जो पार्लियामेंट है वो इंडिया में होली, मतलब पूरे इंडिया में कहीं पे भी लॉ बना सकता है, ठीक है, या फिर इंडिया में किसी भी टेरिटरी, स्पेसिफिक कोई एरिया, किसी टेरिटरी के ऊपर लॉ बना सकता है। हमने कहा ठीक है सर, हम समझ गए। तो उसने कहा भाई भाई रुको, अभी नहीं समझो आप, अभी एक और चीज़ रहती है। तो मैंने कहा बताओ यार क्या रहता है। तो he said कि स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली या काउंसिल जो है वो सिर्फ अपने स्टेट में लॉ बना सकती हैं कम्प्लीटली, या फिर किसी एक पोर्शन पे लॉ बना सकती हैं। जैसे कि सपोज कीजिए कि कैथल एक डिस्ट्रिक्ट है हरियाणा में, तो हरियाणा की जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट नहीं यार, हाँ गवर्नमेंट ही, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली जो है वो क्या करेगी, लॉ बना सकती है पूरे हरियाणा के ऊपर, या फिर सिर्फ एक पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट के ऊपर, पर्टिकुलर किसी टेरिटरी पार्ट के ऊपर, ठीक है। तो फिर एक क्वेश्चन अराइज होता है, क्या सिर्फ हमारे जो लेजिस्लेचर हैं, जो हमारा लेजिस्लेशन बनता है हमारे इंडिया में, क्या सिर्फ वो हमारे इंडिया के ही ऊपर एप्लीकेबल रहता है या फिर टेरिटरी से बाहर भी लग सकता है, उसके लिए भी बना सकते हैं? तो उसके लिए डॉक्ट्रिन आती है, doctrine of territorial nexus, ठीक है। अब इसमें क्या है, इसको समझने से पहले हम एक केस को डिटेल में एक्सप्लेन करते हैं, तो उसमें हमें पता लग जाएगा, आइडिया हो जाएगा कि हम क्या बताना चाहते हैं। इस केस में बताया गया Wallace versus income tax commissioner Bombay A I R 1948 का केस है।
इसमें क्या होता है कि कंपनी होती है इंग्लैंड की, ठीक है, अब उसका रिलेशन होता है इंडिया में। क्यों? क्योंकि उसने अपनी फर्म्स एस्टेब्लिश कर रखी है इंडिया में। अब इंडिया से जो कमाई हो रही है वो इंग्लैंड जा रही है, तो इंडिया के रिसोर्स बाहर जा रहे हैं। तो क्या होता है कि जो पार्लियामेंट है वो सोचते हैं कि इसके ऊपर टैक्स लगाना चाहिए। तो वो सोचते हैं कि कैसे लगेगा, वो अप्लाई करते हैं doctrine of territorial nexus कि देखो टेरिटोरियल नेक्सस होने के लिए क्या होता है कि जो सब्जेक्ट मैटर जिसके ऊपर हम लॉ इम्पोज करने जा रहे हैं उसका हमारे टेरिटरी के साथ बहुत अच्छा एक डीप कनेक्शन होना चाहिए, रिलेशन होना चाहिए, ठीक है, तभी हम बना सकते हैं उसके ऊपर लॉ। तो अब जैसे आ, मान लीजिए कि आ, कोई यहाँ से फ्रॉड करके जाता है, उसकी प्रॉपर्टी बाहर पड़ी है, और जैसे आ, विजय माल्या हो गया, नीरव नीरव मोदी हो गए, ठीक है, तो ये जो हैं, ये जो बैंकरप्ट हैं, ये जो जा चुके हैं यहाँ से पैसे वगैरह लेकर, तो इनकी प्रॉपर्टी के ऊपर पार्लियामेंट लॉ बना सकता है, ठीक है। तो ये जो है ये है doctrine of territorial nexus. इसके बाद एक कंसेप्ट आता है, कंसेप्ट ऑफ DELEGATED LEGISLATION. तो हम सबको ये पता है कि जो लॉ है वो सिर्फ पार्लियामेंट बना सकता है, या फिर मतलब यहाँ पर अगर बात करें 245 से लेकर 255 के अंदर जो लॉ है वो कौन बनाते हैं, लेजिस्लेचर बनाते हैं। लेकिन अगर कभी लेजिस्लेचर अपना काम किसी और के ऊपर डेलीगेट कर दे, ड्यूटी डेलीगेट कर देंगे लॉ बनाने की, तो क्या ये पॉसिबल है? तो हाँ भाई, ये पॉसिबल है। तो ये कैसे पॉसिबल है? तो मैंने कहा कि सपोज़ कीजिए कि जो मैं आपको अभी पढ़ा रहा हूँ इसके अंदर ये जो लिखा हुआ है इतना सब कुछ, सपोज़ कीजिए कि एक ब्लू प्रिंट है। अगर मैं आपको कहता हूँ कि अगर आपको अच्छे मार्क्स चाहिए तो आप क्या करेंगे, इस चीज़ को ही डिस्क्राइब करके आएंगे डिटेल में, तो ही आपको अच्छे मार्क्स मिलेंगे। अब दो कंडीशन हो सकती हैं, या तो अगर ये मेरा लिखा हुआ ही गलत हो जाए सारा या फिर कुछ पार्ट, तो आपके नंबर कट जाएंगे, या फिर आप उस हिसाब से नहीं लिख के आते हो जिस हिसाब से मैंने आपको बताया था, ठीक है। तो वही है यहाँ पर भी कि अगर डेलीगेट करना है लेजिस्लेशन को, तो लेजिस्लेचर क्या करेगा, एक स्टैट्यू क्या कर बना के उस अथॉरिटी को या पर्सन को देगा कि आपको इस हिसाब से ही लॉ आगे बनाना है, आप इससे बाहर कुछ नहीं बना सकते। तो उसने कहा कि ठीक है यार, चलो आपकी बात बड़ी करते हैं, मुझे समझ आ भी गया इतना सब कुछ, बट the thing is कि क्यों हमें DELEGATED LEGISLATION की ज़रूरत पड़ती है, ज़रूरत ही क्या पड़ जाए। तो ये काम पार्लियामेंट कब करता है, जब पार्लियामेंट के ऊपर बहुत प्रेशर होता है, बहुत बिजी होता है। पहले ही पार्लियामेंट बहुत बिजी होता है देखो, हाँ, लेकिन फिर भी अगर मान लो वो प्रेशर होता है बहुत दूसरे कामों का, तो वो टेक्निकलिटी वाले सब्जेक्ट्स पे लॉ नहीं बनाता है। या फिर अगर टेक्निकलिटी और सब्जेक्ट मैटर हो कि जहाँ पर आ, हम कहें कि जो वो एक्सपर्ट हैं, एक्सपर्ट्स की ही ज़रूरत होती है लॉ बनाने में। अब कोई एरिया ऑफ फील्ड ऐसा है कि उसके ऊपर जो मिनिस्टर्स हैं वो कैपेबल नहीं है उसके ऊपर लॉ बनाने के लिए, तो जो हम कह सकते हैं कि जो जो एक्सपीरियंस्ड पर्सन है वो टेक्निकल सब्जेक्ट्स के ऊपर लॉ बना सकते हैं, उनको डेलीगेट किया जा सकता है लेजिस्लेशन, ठीक है। या फिर अपॉर्चुनिटी टू एक्सपेरिमेंटेशन, कि एक लॉ है उसका एक्सपेरिमेंटेशन करने के लिए भी हम डेलीगेट कर सकते हैं कि हाँ ये चलेगा नहीं चलेगा। अनफोर्सिन कंटीजेंसीज की बात करें तो जैसे सपोज कीजिए कोई नेशनल डिजास्टर आ जाए, नेचुरल डिजास्टर आ जाए, कहीं अर्थक्वेक आ जाए, फ्लड आ जाए, ऐसे ऐसे वहाँ पर जो लॉ बनेगा वो पार्लियामेंट में बैठ के अगर बनाएँगे तो आई थिंक वो इतना इनकैप इतना कैपेबल नहीं रहेगा, ठीक है। जहाँ पर वो DELEGATED LEGISLATION के थ्रू बनवाया जाए तो कुछ काफ़ी हद तक बहुत बढ़िया रहेगा। या फिर एमरजेंसी पावर्स हों, एमरजेंसी लगी हो, ठीक है, तब क्या है पार्लियामेंट चाहे तो डेलीगेट कर सकती है अपने लेजिस्लेशन को, ठीक है। तो ये जो है DELEGATED LEGISLATION का कंसेप्ट था। इसमें साथ ही ये भी बताया गया है कि इसको DELEGATED LEGISLATION को हम कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। तो ये दो प्रकार से हो सकता है, एक तो हो सकता है जुडिशियल कंट्रोल से, दूसरा होता है पार्लियामेंट्री कंट्रोल से। जो जुडिशियल कंट्रोल है उसमें देखेंगे कि जो स्टैट्यू उन्होंने बनाया है, जो आगे डेलीगेट किया है कि इसके आधार पर आपने बनाना है, एनेबलिंग एक्ट कहते हैं, उसका प्रोविज़न कॉन्स्टिट्यूशन के साथ कंसिस्टेंट भी है, कहीं इनकंसिस्टेंट तो नहीं है। अगर इनकंसिस्ट होता है तो कोर्ट उस एनेबलिंग एक्ट को अनकॉन्स्टिट्यूशनल कह सकते हैं, और साथ में वो इस हिसाब इस ग्राउंड पे भी कह सकते हैं अगर वो डेलीगेट जो लेजिस्लेशन है जो डेलीगेट किया गया है वो एक्सेसिव अमाउंट में हो या फिर किसी फंडामेंटल राइट का वॉयलेशन करते हो, ठीक है। ये तो रहा जुडिशियल कंट्रोल। अब बात आती है पार्लियामेंट्री कंट्रोल की। तो पार्लियामेंट्री कंट्रोल तीन स्टेजेस में होता है। पार्लियामेंट्री कंट्रोल पहले कब होगा? जब when the power is delegated to the subordinate authorities by parliament. जब पावर जो है डेलीगेट की जाए सबॉर्डिनेट अथॉरिटीज को पार्लियामेंट के द्वारा, मतलब जब बिल इंट्रोड्यूस होता है, ठीक है, तब तब वो उसको कंट्रोल कर सकते हैं। दूसरा, rules were laid in the house of parliament through committees on DELEGATED LEGISLATION. अब क्या है, जो वो सबॉर्डिनेट अथॉरिटीज थी वो अब क्या करती हैं, हाउस ऑफ पार्लियामेंट में, हाउसेज ऑफ पार्लियामेंट में अब अपने रूल्स दिखाती हैं, तब वो उसको कर सकते हैं। Committees on subordinate legislation checks the rules framed by the executive and submits its report to the legislature. If they are ultra vires, question may be put to the minister concerned. जब कमेटीज सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशन को चेक करके रूल्स जो हैं वो आ, देखती हैं, उनको चेक करती हैं, तो जो एग्जीक्यूटिव ने सबमिट किए हैं लेजिस्लेचर के अंदर, तो अगर वो अल्ट्रा वायर्स हैं, जितना बताया गया था उससे ज़्यादा हैं, जितना लॉ बनाने के लिए कहा था, जितनी पावर उसके अंदर डालने को कही गई थी उससे ज़्यादा है या उससे बिल्कुल कम है, जब अल्ट्रा वायर्स है, बियॉन्ड द पावर है, तब हम कह सकते हैं कि ये इसको कंट्रोल कर सकता है, ठीक है। ये रहा हमारा DELEGATED LEGISLATION का कंसेप्ट। अब हम बात करेंगे ARTICLE 246 की। 245 हमने कर लिया, 246 की।
246 कहता है कि पार्लियामेंट के पास एक्सक्लूसिव पावर है किसके ऊपर लॉ बनाने के लिए, union list में, सेवेंथ शेड्यूल में। अब देखो यार, सबसे पहले हमें ये जानना होगा कि हमारे पास सेवेंथ शेड्यूल होता है एक, ठीक है, एक सेवेंथ शेड्यूल नाम की एक बला होती है जिसमें क्या होता है कि तीन चीज़ें दी गई हैं, तीन लिस्ट दी गई हैं, union list, state list and concurrent list. Union list को हम लिस्ट 1 भी कहते हैं, state list को हम लिस्ट 2 कहते हैं और concurrent list को लिस्ट 3 कहते हैं, ठीक है, ओके। अब पार्लियामेंट के पास एक्सक्लूसिव पावर है कि सिर्फ वो union list के ऊपर लॉ बना सकती है, स्टेट लेजिस्लेटिव union list के ऊपर लॉ नहीं बना सकती, ठीक है। स्टेट लेजिस्लेटर के पास, अ, एक्सक्लूसिव पावर होती है कि वो state list के अंदर जो सब्जेक्ट मैटर हैं उसके ऊपर लॉ बना सकती है, union list के ऊपर नहीं बना सकती है। लेकिन जो concurrent list है इसके ऊपर पार्लियामेंट और स्टेट लेजिस्लेचर दोनों के पास पावर है कि वो दोनों लॉ बना सकते हैं। बट अगर कभी कॉन्फ्लिक्ट अराइज होता है Centre के लॉ में या स्टेट के लॉ में कॉन्करेंट सब्जेक्ट्स के ऊपर, तो जो Centre का लॉ है वो प्रिवेल करेगा। Centre का लॉ प्रिवेल करेगा मतलब पार्लियामेंट ने जो लॉ बनाया है वो वाला प्रिवेल करेगा, ना कि स्टेट लेजिस्लेटिव का लॉ, ठीक है। अब article 247 है, ये, ये हमें नॉर्मली ये बताता है कि जो पार्लियामेंट है ना उसके पास पावर है एडिशनल कोर्ट्स एस्टेब्लिश करने के लिए, ताकि जो union list में सब्जेक्ट्स हैं उसको एडमिनिस्टर किया जा सके बढ़िया तरीके से, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि देखो यार, हमें पता है कि तीन लिस्ट बन गई, union list बन गई, state list बन गई, concurrent list बन गई। इसके अंदर कुछ कुछ सब्जेक्ट्स भी हैं, ठीक है, जैसे कि state list में सेवन सिक्सटी सिक्स होते हैं, है ना, तो ऐसे सब्जेक्ट्स भी इनके अंदर कैटेगराइज किए गए हैं। बट कोई ऐसा सब्जेक्ट भी तो होगा जो इन तीनों सब्जेक्ट के अंदर नहीं, तीनों लिस्टों के अंदर नहीं फॉल करता, इससे अलग भी होगा, है ना। ज़रूरी तो नहीं है कि सारे इन सब्जेक्ट के अंदर इंक्लूड किए गए हों, कुछ रह भी गए होंगे। तो अगर ऐसा कोई मैटर रह जाता है किसी भी लिस्ट के अंदर डालने के लिए, जैसे कि concurrent list में या state list में डालने को रह जाता है, तो पार्लियामेंट के पास पावर है, एक्सक्लूसिव पावर है कि वो उसके ऊपर लॉ बना सकते हैं, ठीक है। जो मैटर concurrent list में या state list में डालने से रह गया था, अब उसके ऊपर पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो लॉ बना सकती हैं, और ये है रेसिड्यूरी पावर article 248, ठीक है जी। अब आता है concept repugnancy between centre law and state law, कि अगर मान लीजिए, पहले हम इसको रीड कर लेते हैं। Article 254, if any law made by state legislature is against the law made by parliament in matter of concurrent list, then law made by parliament shall prevail and law by state legislature will become void.
ये तो हमें पता है कि अगर State Legislature ने लॉ बना दिया concurrent list पे और पार्लियामेंट ने भी उसी मैटर पे लॉ बना रखा है या फिर बाद में बना दिया, तो पार्लियामेंट का लॉ जो है वो प्रिवेल करेगा, State Legislature का लॉ प्रिवेल नहीं करेगा। लेकिन फिर कहते हैं कि State लेजिस्लेटिव का लॉ कब प्रिवेल कर सकता है। उन्होंने कहा कि when a law made by the state legislature is against the law made by parliament on the subject matter of concurrent list, the state law only prevail if it receive the consent of president. अगर एसेंट मिल जाती है प्रेसिडेंट की उस लॉ को जो कि स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली या काउंसिल ने बनाया था, तो हम कह सकते हैं कि वो लॉ वहाँ पर प्रिवेल करेगा, वहाँ पर पार्लियामेंट का लॉ प्रिवेल नहीं करेगा। ठीक है, ये याद रखने की बातें हैं भाई, यही पूछा जाता है जुडिशरी में। ठीक है, article 246 क्लॉज ए जो कि स्पेशल प्रोविजन है किसके रिस्पेक्ट में, goods and services tax, GST. Okay, बहुत अच्छा टॉपिक है ये जीएसटी वाला, है ना। इसके ऊपर कभी देखना, ध्यान से नोटिस करना, मुझे कमेंट में बताना कि आपको इसके ऊपर अलग से वीडियो चाहिए या नहीं चाहिए। अगर आपको इसके अलग से वीडियो चाहिए ना तो हम डिटेल में जीएसटी को डिस्कस करेंगे एक दिन, ठीक है। तो notwithstanding anything contained in article 246 and 254, parliament and subject to clause 2 the legislature of every state. देखो यार, पहले तो ना इंटरप्रिटेशन करना थोड़ा सीख लो। इसमें इन्होंने बताया नॉट विद स्टैंडिंग, इसका मतलब कि जो कुछ भी article 246 में 254 में बताया है ना उसको छोड़ दो, हमने तो छोड़ दिया, जो भी लिखा है जो भी बताया है छोड़ दो उसको। Parliament and subject to clause 2, subject to clause 2 का मतलब है सब्जेक्ट टू के बाद कॉमे के बाद जो बात लिखी होती है ना वो, कि मतलब किसका, State Legislature, State Legislature की बात हो रही है यहाँ पे, सब्जेक्ट टू जो आगे लिखा होता है ना उसके लिए बात की जाती है, ठीक है। तो पार्लियामेंट और State Legislature एवरी स्टेट के, ठीक है, has power to make law with respect to goods and services tax imposed by the union और बाय स्टेट। कि मतलब जीएसटी को लेकर पार्लियामेंट या State Legislature अपने स्टेट में और या Centre में लॉ बना सकते हैं, ठीक है। ये तो हो गया 246 ए का क्लॉज 1। क्लॉज 2 कहता है कि parliament has exclusive power to make law with respect to goods and services tax where the supply of goods और सर्विसेज और both take place in course of interstate trade और कॉमर्स। पार्लियामेंट के ये पावर, इस, पार्लियामेंट के पास ये पावर एक्सक्लूसिव पावर कब बन जाती है, जब ये गुड्स या सर्विसेज टैक्स की बात हो, जहां पर ये दोनों या फिर गुड्स या फिर सर्विस या फिर ये दोनों कहीं इंटरस्टेट ट्रेड में चल रहे हो या फिर कॉमर्स में चल रहे हो, तब उसके ऊपर जीएसटी पार्लियामेंट भी लगा सकता है।
ठीक है जी, इतना समझ में आ गया। और ये जो है ये लॉ कब बनेगा, कब इफेक्ट में आएगा, जब इसको रिकमेंड किया जाएगा जीएसटी काउंसिल के द्वारा, जो की गई है 279 ए क्लॉज 5 में। ठीक है, तो अब हम बात करेंगे पार्लियामेंट स्टेट सब्जेक्ट के ऊपर कब लेजिस्लेशन पास कर सकता है, कब उनको भी लॉ बना सकता है। अभी हमने बात की थी ना कि स्टेट के, अ, लेजिस्लेटिव सब्जेक्ट्स के ऊपर सिर्फ स्टेट ही बनाएगा, state list में जो सब्जेक्ट दिए हैं, और जो कॉन्करेंट है उसके ऊपर पार्लियामेंट और स्टेट दोनों बना सकते हैं, और जो यूनियन है उसके ऊपर सिर्फ पार्लियामेंट के पास एक्सक्लूसिव पावर है। तो नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में Centre जो है वो इंटरफेयर नहीं कर सकता स्टेट के साथ, स्टेट नहीं इंटरफेयर करता Centre के साथ। बट कुछ कंडीशंस जो है जब वो आ जाती हैं तब पार्लियामेंट जो है वो स्टेट सब्जेक्ट्स के ऊपर लॉ बना सकता है। ठीक है जी, ये कब हो सकता है? जब नेशनल इंटरेस्ट की बात हो, या फिर प्रोक्लेमेशन ऑफ इमरजेंसी की बात हो, या फिर कंसेंट ऑफ स्टेट की बात हो, या फिर इंटरनेशनल एग्रीमेंट या ट्रीटी की बात हो, 249, 250, 252, 253 रिस्पेक्टिवली। ठीक है, तो इन चीज़ों को ध्यान रखते हुए हम देख रहे हैं कि पहला हम एक्सप्लेन करेंगे Article 249 जो है नेशनल इंटरेस्ट की बात करता है। ठीक है, तो नेशनल इंटरेस्ट हमें क्या बताता है Article 249? उसमें बताया गया है कि अगर, अगर कभी पार्लियामेंट को ये लगे कि नेशनल इंटरेस्ट की बात है और सब्जेक्ट मैटर स्टेट का है, तो क्या कर सकते हैं, राज्यसभा एक रेजोल्यूशन पास करेगी, मेजॉरिटी होगी 2/3 जो वहाँ पर प्रेजेंट होंगे और वोटिंग कर रहे होंगे, ठीक है, उनकी 2/3 मेजॉरिटी का के साथ एक रेजोल्यूशन पास किया जाएगा जिसमें ये बताया जाएगा कि हम लॉ बनाना चाहते हैं इस सब्जेक्ट पर्टिकुलर इस सब्जेक्ट पे, क्योंकि state list में तो बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, वो सभी के ऊपर थोड़ी लॉ बना सकते हैं, कोई पर्टिकुलर एक सब्जेक्ट के ऊपर हम लॉ बनाएंगे, वो रेजोल्यूशन पास किया जाएगा। ठीक है, तो पार्लियामेंट जो है फिर वो लॉ बना सकता है किसी भी सब्जेक्ट के ऊपर। ठीक है, या तो वो फिर मतलब उस सब्जेक्ट के ऊपर कम्प्लीटली बना दे या किसी पार्ट के ऊपर बना दे। ठीक है, अब जो वैलिडिटी है रेजोल्यूशन की वो एक साल तक रहेगी, और पार्लियामेंट चाहे तो जब वो एक्सपायर होने वाला हो, एक साल कंप्लीट हो, तो उसको फिर से रिन्यू कर सकता है। ठीक है, लेकिन एक बात जो नोटिस करने की है, जो पॉइंट नोटिस करने का, वो ये है कि जो लॉ बना दिया पार्लियामेंट ने वो कब होगा, वो एक साल छः महीने तक एप्लीकेबल रहेगा। मतलब कि एक साल तो हो गया, वैलिडिटी रेजोल्यूशन की एक साल तक की है, लेकिन उसकी अगले छः महीने तक वो डिसॉल्व नहीं होगा। ठीक है, समझ गए। नेक्स्ट थिंग इज इमरजेंसी। अगर पार्लियामेंट को ये लगता है कि इमरजेंसी लगी हुई है और सब्जेक्ट मैटर पे लॉ बनाना ज़रूरी है तो पार्लियामेंट के पास पावर है कि वो कम्प्लीटली, ठीक है, होल और any part of territory of India on any subject matter of state list, state list की किसी भी सब्जेक्ट पे इंडिया की किसी भी पूरी टेरिटरी के ऊपर या फिर किसी स्मॉल पार्ट के ऊपर लॉ बना सकते हैं जब इमरजेंसी का टाइम हो, ठीक है। लेकिन जब इमरजेंसी हट जाएगी, रिमूवल ऑफ इमरजेंसी के छः महीने के बाद वो लॉ अपने आप एक्सपायर हो जाएगा, ठीक है। और जो इसके अंदर पॉइंट इंक्लूड करने का वो है कि G S T two forty six A और state list, इन दोनों के ऊपर बना सकते हैं, ठीक है। अब बात ये है कि point C, consent of state, article 252, इसमें बताया गया है कि according to article 252, if the legislature of two or more states passes resolution that it is desirable to have law passed by the parliament on any matter of the state list, then parliament may make law on that matter. अगर दो या दो से ज़्यादा स्टेट इकट्ठे होकर अपनी सहमति से ये कहते हैं कि पार्लियामेंट जी आप हमारे लिए लॉ बना दोगे क्या, और फिर पार्लियामेंट को लगता है कि हाँ मैं state list पे इस सब्जेक्ट पे लॉ बना सकता हूँ, तो वो उनकी मर्जी है, वो चाहे तो बना सकते हैं, ठीक है। Any other state may adopt the law by passing resolution. वही बात आ जाएगी कि वो स्टेट फिर रेजोल्यूशन पास करवाएँगे और कहेंगे कि ये जो लॉ बना दिया ना आपने state list पे, इस सब्जेक्ट मैटर पे, हमें भी ये अडॉप्ट करना है, तो अडॉप्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये जो लॉ पार्लियामेंट ने बनाया है, कंसेंट बेशक स्टेट्स की थी, लेकिन अमेंडिंग और रिपेलिंग पावर, अमेंड करने की पावर या फिर रिपेल करने की पावर सिर्फ और सिर्फ पार्लियामेंट के पास ही रहेगी। इसका एक एग्जाम्पल है transplantation of human organ act 1994 का, ठीक है, ये दो स्टेट की कंसेंट से बनाया गया था, ठीक है जी, इतना समझ आ गया। अब बात करेंगे 253 की, कि मतलब to implement international agreement and treaties. अगर हमारा देश, अगर हमारा इंडिया कहीं बाहर कोई इंटरनेशनल एग्रीमेंट कर रहा है, अब देखो एग्रीमेंट कर रहा है, इंटरनेशनल ट्रीटी कर रहा है, तो उसको इंडिया में एप्लीकेबल करने के लिए उसके ऊपर लॉ बनाना पड़ेगा। अगर वो इंटरनेशनल ट्रीटी का जो मैटर है, जो सब्जेक्ट मैटर है, अगर वो state list में फॉल करता है तो हम स्टेट की कंसेंट नहीं लेंगे, ठीक है। ये आर्टिकल पावर एम्पावर्स करता है पार्लियामेंट को कि वो लॉ बना सकता है किसी भी पार्ट के ऊपर या फिर पूरे कंप्लीट इंडिया टेरिटरी के ऊपर, ताकि वो टेरिटरीज, ट्रीटीज़ को इम्प्लीमेंट किया जा सके और इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स को, कॉन्फ्रेंस को इम्प्लीमेंट किया जा सके, ठीक है, लॉ के रूप में। तो इसमें कोई भी कंसेंट ज़रूरी नहीं है कि हमें स्टेट की कंसेंट लेनी पड़ेगी, कोई ज़रूरत नहीं है। सब्जेक्ट मैटर दिख रहा है, इंटरनेशनल ट्रीटी है, सीधा बनाओ उसके ऊपर लॉ बना सकते हैं। जैसे कि एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 हमारी पार्लियामेंट ने लॉ बना रखा है। अगर बात करते हैं inconsistency between law made by union और स्टेट्स, अब हमने देखा था कि अगर दोनों के लॉ क्लैश हो रहे हैं तो क्या होगा, किसका लॉ प्रिवेल करेगा, कब प्रिवेल करेगा। तो हमने देखा था कि आर्टिकल 254 तो हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन आर्टिकल 251 जो हमें बताता है अगर कोई प्रोविज़न।
made by legislature of state is against any provision of law made by parliament, then the law made by parliament shall prevail and continue in effect and the law made by state legislature become ineffective. 251 article हमें बताता है कि अगर state Legislature का लॉ किसी भी प्रोविज़न के अगेंस्ट है जो कि पार्लियामेंट ने बनाया है, तो पार्लियामेंट का लॉ ही प्रिवेल करेगा और इफेक्ट में रहेगा, जबकि जो State Legislature का जो लॉ है वो अनइफेक्टिव हो जाएगा। ये सिर्फ और सिर्फ किसकी बात कर रहा है, Article 249 एंड 250 की। 251 जो आर्टिकल है ये किसके संदर्भ में बोलता है, Article 249 एंड 250 में। ये कहता है कि 249 जो कि नेशनल इंटरेस्ट का टॉपिक है और 250 इमरजेंसी में, कि अगर इन दोनों के ऊपर, अ, State Legislature ने पहले ही लॉ बना रखा है, नेशनल इंटरेस्ट में किसी टॉपिक के ऊपर पहले ही स्टेट ने लॉ बना रखा है, लेकिन पार्लियामेंट को वो लॉ चेंज करना है, वो चेंज करना चाहते हैं लॉ नेशनल इंटरेस्ट में, तो अगर वो चेंज कर रहे हैं या फिर इमरजेंसी के टाइम पे किसी टॉपिक पे सब्जेक्ट मैटर पे लॉ बन चुका है पहले ही और पार्लियामेंट को वो चेंज करना है, तो अगर फिर भी कोई क्लैशेस होता है तो पार्लियामेंट का लॉ जो है वही प्रिवेल करेगा, ना कि State Legislature का लॉ। ठीक है, Article 255 की अगर बात करें तो इसमें बताया गया है कि नो एक्ट ऑफ पार्लियामेंट और of state legislature and no provision of any act shall be invalid by the only reason recommendation और previous sanction required by constitution is not given. देखो, कई लॉ के लिए ना हमें ज़रूरत होती है कि हमें प्रायर परमिशन लेनी होती है गवर्नर की या प्रेसिडेंट की। तो ये आर्टिकल हमें बताता है कि अगर आपने प्रायर पनिशमेंट, क्या प्रायर अगर आपने परमिशन नहीं भी ली है, रिकमेंडेशन नहीं भी लिया है गवर्नर का या प्रेसिडेंट का, तो कोई बात नहीं, ये इस सिर्फ इस ग्राउंड पे तो वैलिड इनवैलिड नहीं होगा। ठीक है, ये बाद में लिया जा सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो पॉइंट ए कहता है कि recommendation required was that of governor either by governor और बाय द प्रेसिडेंट, कि अगर रिकमेंडेशन चाहिए हो गवर्नर की, ठीक है, या प्रेसिडेंट की, और नहीं ली गई है तो बाद में ली जाएगी, कोई बात नहीं। ठीक है, रिकमेंडेशन अगर रिक्वायर्ड है राज प्रमुख की, अब राज प्रमुख क्या होता है वो बताते हैं। राज प्रमुख होते हैं 1947 से लेकर 1956 तक गवर्नर को हमारे देश में राज प्रमुख कहा जाता था। ठीक है, तो उस टाइम की बात कर रहा है ये। Recommendation was required of president by the president, अगर रिकमेंडेशन लेना था नहीं लिया, एसेंट मिल गया। देखो लॉ कब एक्टिव, लॉ कब वैलिड होता है, जब उनको गवर्नर का या फिर प्रेसिडेंट का एसेंट मिल जाता है तभी वैलिड होता है, अदरवाइज वो वैलिड ही नहीं होता है। तो अगर वो प्रायर परमिशन नहीं ली तो कोई बड़ी बात नहीं है, बाद में तो एसेंट मिल ही रही है ना, अगर एसेंट मिल गई तो वैलिड हो जाएगा। ठीक है, इसके साथ हमने कंप्लीट किया है हमारा टॉपिक Article 245 से लेकर 255 तक legislative relation between union and state के बीच में।
द थिंग इज, अब दो हमारे पास डॉक्ट्रिन रहती हैं, doctrine of pith and substance and doctrine of colourable legislation. तो इन दोनों को हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे, डिटेल में कवर करेंगे, बड़ा इंटरेस्टिंग टॉपिक रहेंगे ये दोनों भी, ये इसी का पार्ट है, ठीक है। अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है तो हम ये आगे एक इसका सब पार्ट बन जाता है कि principle of interpretation of list, तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे और वो वीडियो जल्दी आपके पास आ जाएगी। तो stay tuned with this channel. अगर आपको कुछ भी कंसेप्ट अच्छा लगता है, नोट्स चाहिए हो तो डायरेक्ट मैसेज करना, डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, ठीक है। और अगर आपको कुछ अच्छा लगे तो भाइयों और बहनों सब्सक्राइब कर लेना चैनल, फ्री ऑफ कॉस्ट है, बिल्कुल एक रुपये भी नहीं लेता यूट्यूब आपसे, ठीक है। मुझे मोटिवेशन मिल जाएगा कि हाँ यार कोई तो पढ़ रहा है मेरे चैनल से, चलो।